Anand tutorial में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा 9वी विषय हिंदी, हिंदी विषय में हमारा पाठ 3 अच्छा पड़ोस, आज हम इस पाठ के स्वाध्याय करेंगे। बच्चों, आप लोग पाठ पढ़ लेते हो, उसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होती है, लेकिन स्वाध्याय ढूंढने में आपका बहुत समय बर्बाद होता है। तो मैं चाहती हूँ वो समय आपका बर्बाद ना हो, इसलिए मैं आपको स्वाध्याय के सारे प्रश्न बता रही हूँ। बच्चों, अगर आपको ये पाठ भी समझा कर चाहिए बच्चों तो आप मुझे कमेंट करिए। अगर आप लोगों के कमेंट आएंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ भाई आपको पाठ भी समझना है, तो मैं इस पाठ का भी वीडियो बना दूंगी। फिलहाल तो हम स्वाध्याय करते हैं, ठीक है। चलो हम स्वाध्याय शुरू करते हैं। बाध, खाट बुनने की रस्सी, सुतली, उसे सुतली भी कहते हैं। व्यवस्था, लाचारी। अदवान, उंचन। नदारत, गायब। बिलंग, कपड़े सुखाने की रस्सी। तलब, इच्छा, चाह, आवश्यकता। तरकीब, युक्ति, उपाय। रोजमर्रा, नित्य। तसला, एक प्रकार का बड़ा और गहरा बर्तन। मुहावरे, कटे पर नमक छिड़कना, दुखी को अधिक दुख देना, बुरी लगने वाली बात कहना, ये दोनों अर्थ होता है बच्चों। औसन ढीले होना, घबरा जाना। जल भुनकर रह जाना, बहुत गुस्सा आना। आगे देखते हैं पाठ के आंगन में सूचना के अनुसार कृतियां कीजिए। जैसी सूचना रहेगी वैसे हमें कृति करना है। क, प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए। अरुण जी के पड़ोसी, तो इस पाठ में अरुण जी के पड़ोसी कौन कौन हैं? हमें तीन पड़ोस, पड़ोसी के नाम लिखना है। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ पड़ोसी के नाम। तो अरुण जी के जो पहले पड़ोसी हैं वो हैं शर्मा जी। कौन है? शर्मा जी। बच्चों, हमारे भी पड़ोसी शर्मा जी हैं। दूसरे पड़ोसी कौन है? बोलो। हजला साहेब, हजला साहब। और तीसरे पड़ोसी हैं बाबू रामकृष्ण, बाबू राम कृष्ण। ये तीन लोग हैं जो अरुण जी के पड़ोसी थे। पहले शर्मा जी, दूसरा हजला साहेब, तीसरा बाबू रामकृष्ण।
ये जिसकी किताब है उस बच्चे ने थोड़ा स्पेलिंग गलत लिखा है बच्चों, मैंने आपको सही बता दिया है, ठीक है। अभी उसके बाद है ख, अरुण जी के घर से मांगी जाने वाली चीजें। अरुण जी के घर से कौन कौन सी चीजें मांगी जाती थी, तो चलो ये भी मैं आपको बता देती हूँ। पहली चीज थी खाट। पहली क्या थी? खाट। दूसरे नंबर पे अखबार। अखबार। बच्चों मेरी राइटिंग नहीं समझ में आएगी इसलिए मैं बोल बोल के लिख रही हूँ ताकि आपकी गलती ना हो। पुस्तकें, पुस्तकें। फिर है बाल्टी। बच्चों मैं आपके लिए बहुत मेहनत कर रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए, ठीक है। तो चलो हम आगे देखते हैं। सीढ़ी। तो अरुण जी के घर से कौन कौन सी वस्तु मांगी जाती थी? खाट, अखबार, पुस्तकें, बाल्टी, सीढ़ी। ये सारी वस्तुएं अरुण जी के घर से मांगी जाती थी, ठीक है बच्चों। चलो आगे देखते हैं। प्रश्न दूसरा, उचित विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखो। इसमें विकल्प हमें दिए गए हैं, उचित विकल्प हमें देखना है, जो सही विकल्प है उसको लेकर वाक्य हमें फिर से लिखना है। पानी का बम ठीक करने डैश लुहार सुनार मिस्त्री आया। कौन आया था? मिस्त्री। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पानी का बम ठीक करने मिस्त्री आया। छ, दिवाली से पहले मेरे घर डैश छिपाई पुताई लिपाई चल रही थी। क्या होता है? दीपावली से पहले पुताई होता है, घर में कलर होता है, ठीक है। तीसरा, पाठ में प्रयुक्त अखबारों के नाम लिखिए। इस पाठ में कौन कौन से अखबार आए हैं उसका हमें नाम लिखना है। उत्तर, ठीक है। इस पाठ में कौन कौन से अखबार के नाम आए थे? तो सबसे पहले आया था हिंदुस्तान टाइम्स। हिंदुस्तान, हिंदुस्तान टाइम्स।
स्टेटस मैन। ये दो अखबार के नाम आए हैं इस पाठ में, हिंदुस्तान टाइम्स, स्टेटस मैन। ठीक है, तो अभी हम आगे का प्रश्न देखेंगे। पाठ से आगे साले अनुशासन और विद्यार्थी विषय पर अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। तो मैं इसका उत्तर आप लोगों को बताती हूँ। विद्यार्थियों के लिए अनुशासन का पालन करना कठिन नहीं है। अनुशासन की नींव पर ही जीवन की पुख्ता इमारत खड़ी हो सकती है। एक अनुशासित एवं उच्च विचारों वाला विद्यार्थी ही आदर्श विद्यार्थी होता है, वही भविष्य का आदर्श नागरिक बन सकता है। अनुशासित विद्यार्थी स्वयं अपने ऊपर नियमों का बंधन लगाकर उसके अधीन चलता है। विद्यार्थियों की अनुशासन प्रियता ही उन्हें सफलता प्रदान करती है। अनुशासित विद्यार्थी व्यर्थ समय नहीं गंवाता, वह सद्गुणों का विकास करते हुए अपने चरित्र का निर्माण करता है। साले विद्यार्थियों के लिए अनुशासित जीवन जीना अत्यंत आवश्यक है। भाषा बिंदु। निम्न पत्र में आए कालों के वाक्यों को ढूंढ कर लिखिए तथा निर्देशानुसार परिवर्तित करके पुनः लिखिए। तो सबसे पहले हम ये पत्र पढ़ लेते हैं, फिर इसका उत्तर मैं आपको बताती हूँ। धन्यवाद पत्र, घर क्रमांक, ग्राम शहर, जिला, दिनांक। बच्चों यहाँ पे अपना एड्रेस लिख सकते हैं। माननीय महोदय जी, सादर नमस्कार। मैं आपको नहीं जानता, आप मुझे नहीं जानते। मेरे और आपके बीच एक ही नाता है, एक भले इंसान का। मैं आपके द्वारा भिजवाई गई अटैची को पाकर हृदय से कृतज्ञ हूँ। मेरा रोम रोम आपको शुभकामना दे रहा है। मैं रेलगाड़ी में भूली हुई अटैची के कारण बहुत परेशान था। मेरे सारे सर्टिफिकेट जैसे महत्वपूर्ण कागजात उस अटैची में थे। पिछले तीन दिनों की अथक को, अथक कोशिश के बाद मेरा मन निराश हो चुका था। मुझे लगने लगा था कि जैसे इस दुनिया में ईमानदारी बची ही नहीं है, परंतु आपने मेरी अटैची अपने बेटे के हाथों भेज भेजकर मेरी सारी निराशा को आशा में बदल दिया। तब से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मान्यवर, आपकी ईमानदारी ने सचमुच मुझे नया विश्वास दिया है। आप विश्वास रखिए, भविष्य में मैं किसी की भी परेशानी दूर करने का प्रयास करूँगा। मैंने अटैची देख ली है, एक एक वस्तु यथास्थान सुरक्षित है। आपका हृदय से धन्यवाद, भवदीय। अभी इसका उत्तर देखो बच्चों। पहला, मान्यवर, आपकी ईमानदारी ने सचमुच मुझे नया विश्वास दिया है। दूसरा, मैं आपको नहीं जानता। तीसरा, आप विश्वास रखिए, भविष्य में मैं किसी की भी परेशानी दूर करने का प्रयास करूँगा। चौथा, मेरा रोम रोम आपको शुभकामना दे रहा है। पांचवा, मैं रेलगाड़ी में भूली हुई अटैची के कारण बहुत परेशान था। तो ये इसका उत्तर हो गया। ठीक है? प्रश्न दूसरा, निर्देशानुसार पत्र से काल ढूंढिए एवं परिवर्तित करके लिखिए। ये जो ऊपर पत्र है ना, इसमें से हमें काल ढूंढ कर यहाँ पे लिखना है। ठीक है बच्चों, इस प्रश्न में हमें सामान्य भूतकाल अभी हमें देखकर लिखना है कि इस पत्र में सामान्य भूतकाल के कौन से शब्द हैं। ठीक है, तो इसमें है मान्यवर आपकी ईमानदारी ने सचमुच मुझे नया विश्वास दिया। ये देखिए, मान्यवर आपकी ईमानदारी ने सचमुच मुझे नया विश्वास दिया है। ये कौन सा है? ये सामान्य भूतकाल का वाक्य है। कौन सा है बच्चों? सामान्य भूतकाल। तो हमें इसमें से ही देखकर यहाँ पे लिखना है। ठीक है, तो सामान्य भूतकाल में क्या आएगा? यहाँ पर आएगा मान्यवर आपकी ईमानदारी ने सचमुच मुझे नया विश्वास दिया है। अभी सामान्य वर्तमान काल, मैं आपको नहीं जानता। सामान्य वर्तमान काल में वाक्य आएगा मैं आपको नहीं जानता। अभी सामान्य भविष्य काल का वाक्य देखना है। आप विश्वास रखिए, भविष्य में किसी की भी परेशानी दूर करने का प्रयास करूंगा। अभी अपूर्ण वर्तमान काल का वाक्य हमें देखना है। मेरा रोम रोम आपको शुभकामना दे रहा है। और पूर्ण भूतकाल का भी हमें यहाँ पे लिखना है। मैं रेलगाड़ी में भूली हुई अटैची के कारण बहुत परेशान था। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो समान वर्तमान काल का यह है वाक्य, इसे हमें परिवर्तित करके लिखना है। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे लिखेंगे मान्यवर आपकी ईमानदारी सचमुच मुझे नया विश्वास देती है। सामान्य भविष्यकाल, मैं आपको नहीं जानूंगा। बच्चों यहाँ पे जो सामान्य वर्तमान काल है ना, उसको हम यहाँ पे सामान्य भविष्य काल कर रहे हैं। मैं आपको नहीं जानूंगा। यहाँ पे हमने क्या लिखा था? मैं आपको नहीं जानता। सामान्य वर्तमान काल, मैं आपको नहीं जानता। और सामान्य भविष्य काल में लिखेंगे मैं आपको नहीं जानूंगा। ठीक है, अभी पूर्ण भूतकाल में हमें लिखना है। जो सामान्य भविष्य काल का वाक्य है उसे हमें पूर्ण भूतकाल में लिखना है। तो हम लिखेंगे आप विश्वास रखिए, अतीत में मैंने भी लोगों की परेशानी दूर करने का प्रयास किया था।
भविष्यकाल, सामान्य भविष्यकाल में हमने क्या लिखा है? आप विश्वास रखिए, भविष्य में किसी की भी परेशानी दूर करने का प्रयास करूँगा। ये भविष्यकाल है। भूतकाल में प्रयास किया था। ठीक है? अब उसके बाद हमें अपूर्ण भूतकाल में लिखना है। जो वाक्य हमने अपूर्ण वर्तमान वर्तमान काल में लिखा है, उससे अभी हमें अपूर्ण भूतकाल में लिखना है। अपूर्ण भूतकाल, मेरा रोम रोम आपको शुभकामना दे रहा था। ठीक है, अभी सामान्य वर्तमान काल में हमें लिखना है। जो पूर्ण भूतकाल का वाक्य है उससे हमें सामान्य वर्तमान काल में लिखना है। तो हम कैसे लिखेंगे देखो, मैं रेलगाड़ी में भूली हुई अटैची के कारण बहुत परेशान हूँ। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये मैंने आपको करवा दिया है। चलो आगे देखते हैं। अगला प्रश्न, लेखनीय ध्वनि प्रदूषण के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। तो चलो हम इसका उत्तर लिखते हैं। हमारे आसपास ध्वनि प्रदूषण बड़ी तेजी से फैल रहा है। सिग्नल पर जरा सी देर होने पर मोटरों के हॉर्न बजने लगते हैं। घरों में लोग टीवी, रेडियो, डीजे चलाते हैं, जिससे तमाम पड़ोसियों को परेशानी होती है। रेलवे, हवाई जहाजों तथा कार, कारखानों की कानफोड़ आवाजें लोगों को बहुत परेशान करती है। त्योहारों पर ध्वनि विस्तार को का दिन भर उपयोग हो असहनीय हो जाता है। इससे तरह तरह के रोग हो रहे हैं। इन बातों को ध्यान में रखकर ध्वनि प्रदूषण पर नियंत्रण लगाना चाहिए। अब इसके बाद हम करेंगे मौलिक सृजन। ये देखिए बच्चों, कैशलेस इंडिया सच या सपना, इस पर अपने विचार स्पष्ट करिए। इस पर आपके क्या विचार है वो हमें स्पष्ट करना है। तो चलो इसका उत्तर देखते हैं। उत्तर, नकदी रहित भारत या कैशलेस भारत, कैशलेस इंडिया एक मिशन है जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत सरकार ने शुरू किया है। इस मिशन का उद्देश्य भारतीय अर्थव्यवस्था की नकदी पर निर्भरता को कम करना है, ताकि देश में बड़ी मात्रा में छुपे काले धन को बैंकिंग प्रणाली में वापस लाया जाए। इस मिशन की शुरुआत नवंबर 8, 2016 को हुई, जब सरकार ने एक क्रांतिकारी पहल करते हुए पाँच सौ रुपये एवं हजार रुपये के पुराने नोटों का अचानक विमुद्रीकरण कर दिया।
ठीक है बच्चों? तो बच्चों, मैंने आपको सारे प्रश्न उत्तर सब करवा दिया है। तो बच्चों, आपके स्वाध्याय में जितना भी था वो सब मैंने आपको करवा दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। और आपको इस पाठ का स्पष्टीकरण चाहिए या नहीं चाहिए, आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको पाठ का स्पष्टीकरण चाहिए तो मैं वो भी करवा दूंगी। ठीक है बच्चों, तो हमारा आज का जो पाठ था वो यहीं पे समाप्त होता है। यहाँ तक पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।